मैं 76 साल का हूँ मैंने अपनी जिंदगी में इस मुल्क के उपर ऐसी विब्दानी देखी कि आदमी से आदमी तूट जाए बाप बेटे की अर्थी देखे बेटा बाप को कंधार न देशके आपसे यही कहना चाहता हूँ बहुत गलब सब्द का इस्तिमाल किया गया है मेरा मानना है सोसल डिस्टेंसी मेंटेन करो नहीं मन की दूरी खतम करो तन की दूरी काइम रखो सोसल डिस्टेंस का मतलब है मन की दूरी इस कुरोनकाल में अगर हम मन की दूरी खतम कर देंगे तो जिसको कुरोना होगा वो तूट जाएगा, उसको तूटने मत दो, बहुत बड़ा प्राद किया है, इससे बसने का एक उपाय बताता हूँ, अपना लेना, करोना मर जाएगा, एक ही काम करो, ना तो टीवी पर कोई चैनल देखो, और ना आख बार पढ़ो, करोना दो करोन लोगों में फैला है, इन माध्यमने, चैनल टीवी का हो, चैनल एक बार, एक सो पैतिस करोड के दिमाग में ये बिमारी भर्दी है, बिमारी सरीर में हो तो इलाज हो सकता है, लेकिन बिमारी दिमाग में घर कर जाए, तो भगवान भी उसका इलाज नहीं कर सकता, इसका एक हिलाज है, यह जो जहर फैल आहे हैं, बिमारी फैल आहे हैं, यह आतंग फैला रहे हैं, यह यह नहीं बतातें कि करोणा से फिसली लहर में सिर्फ 2-30 लोगों की म्रत्यू ही थी, और इस बार बड़ी लहर है लेकिन म्रत्यू जो हुए है कल की ख़बर थी, एक 1.3% लोगों की मृत्यू कम हुई है और इससे ज़्यादा मृत्यू हर एक बिमारी में होती है लेकिन इन संचार माध्यमों ने इस बिमारी को हर घर में पहुचा दिया है अगर बसना चाहते हो तो इस बिमारी से चूजने की जरूत है डरने की जरूत नहीं कई लोग इस बिमारी के डर की वज़े से हॉस्पिटल भरती हुए और डर की वज़े से मर गए अपने अंदर का डर खतम करो तो आप भी इस करोना को पर विजय प्राप्त कर सकोगे हिम्मत रखो कोई महामारी नहीं है एक बिमारी है और सरकार से भी कहना चाहता हूं कौरोना एक समस्या एक मात्र समस्या नहीं है इसे एक मात्र समस्या मत बनाओ वरना और बिमारियों से जो देश जूज रहा है बेरोज़गारी से गरीबी से उससे और तूट जाएगा अजय मेरी बात आपको पसंद आई होगी मैं चाहूंगा कि कल से आप जूजो तूटो मत और जिसको भी करो ना हो उससे मन की दूरी मत रखना वरना वो और तूट जाएगा तन की दूरी आपकी शेहत के लिए और सामने वाले की सेथ के लिए बहुत जरूरी है जैहिन